हेलो, नमस्ते, राम राम जी। स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए व्लॉग से। और ये लो जी, आज के व्लॉग की स्टार्टिंग हो गई है पर प्रसाद से। आंटी अभी अभी प्रसाद दे के गई है और देखो बहुत सारी चीज़ दे के गई है आंटी प्रसाद में। और ये देखो जी, आज ये गोला रखा था तो मैं कुछ मिठाई बनाने की सोच रही थी, तो मैंने मम्मी तो उसमें ये जो ऊपर का ब्लैक ब्लैक सा हुआ है ना गोले का, तो इससे मिठाई का कलर काला हो जावा है, तो थोड़ा सा ब्लैकनेस ही पकड़ जावे, तो मैंने चाहिए था वाइट सा।
ये भी जो बाकी का है इसने क्यों करता रहोगे? वो तो चोखा हो गया है ना सही हिसाब से।
तो मैं कहा चल घर पे ही होए है तो इससे काम चला लेंगे। मम्मी ने पहले तो ये हल्का हल्का सा कद्दूकस कस कर लिया था, जिससे कि इसका मोटा मोटा सा उतर गया था ये काला काला सा ऊपर वाली परत, और उसके बाद जितना बचा था वो चक्कू के साथ उतार दिया था।
दिखाइए ऊपर अंडा पलट का। चोखा इतना भी ना लिकड़े तो थोड़ा थोड़ा सा।
ये देखो जी, आज हम कुछ अलग सी हटके recipe बनावेंगे जिस जो कि अंगूर की बनेगी। और जैसे कि सीजनल फल है अंगूर, और इस टाइम पे बहुत सस्ते भी हो रहे हैं, तो सीज़न पे जिस टाइम पे फल फ्रूट सस्ता हो जावे तो ज़रूर तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाना चाहिए और कुछ न कुछ यूनिक सी recipe बना कर न बना कर ट्राई करनी चाहिए और खानी भी चाहिए। और रियलिटी में यह बहुत tasty recipe बनी थी और एक यूनिक सी है, बहुत अच्छी भी है, लुक वाइज भी बहुत अच्छी है, टेस्ट भी बहुत अच्छा था इसका। चलो जी स्टार्ट कर दे अपनी recipe बनानी। ये अंगूर मैंने पहले तो उन पर जो डंठल से होया करे वो निकाल दिए हैं सारे अंगूर, और बढ़िया दो तीन बार पानी ते अच्छे ते धो लिए हैं। ये भी ना मिक्सी जार में डाल कर ना इनका बढ़िया सी प्यूरी बना लेंगे, मतलब इनका जूस निकालना है जितना हो सके। तो अगर पानी डालना चाहो तो आधा कप डाल लो, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत भी नहीं है इस स्टेज पे इसमें पानी डालने की। और मैं इसके अंदर डालूँगी चार इलायची। इलायची वैसे कूट कर डालनी पड़े हैं, तो मैंने सोचा कि चलो इसी टाइम पर डाल दूँ, क्योंकि ये छानने तो हैं उसके बाद, इसमें पीसने के बाद एक बार ये छलनी में तो छनेंगे अच्छे थे उस बढ़िया डाल। तो इसके अंदर मैं ये चार इलायची डाल दूँगी। इसमें इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आवा है। कोई भी मिठाई बनाओ तो उसमें इलायची डालना तो उसका बहुत अच्छा टेस्ट हो जावा है। और इस वाली मिठाई में भी बहुत अच्छा लगा है ये वाला। और ये बहुत हेल्दी recipe है अंगूर की, और सस्ते हो रहे हैं इस टाइम पर। सबसे बढ़िया चीज़ तो यह है कि बच्चे वैसे तो फल फ्रूट कुछ खाते नहीं, कुछ अलग सा यूनिक सा बना कर दे देवे उनते तो उसके बाद में खा लेवे हैं। और आरव ने सच में बहुत पसंद आई है। ईब हम इसने मिक्सी जार में पीस लेंगे। ये देखो मैं पीस ले आई हूँ, मैंने बिना पानी डाले पीसा था यो। ये कितना बढ़िया पेस्ट बन रहा है इसका। और ये इसने छन्नी में तो छान लेवेंगे, इसका जितना भी यो छिलका सा है सारा का सारा बाहर निकल जाएगा। इस तरह एक मतलब बहुत बढ़िया जूस सा मिल जाएगा, इसका जो रस होवेगा वो मिल जाएगा। और वो जो इलायची के बीज हैं जो पापड़ से हैं वो भी इसी टाइम पे निकल जाएंगे इसमें।
तो और ये वाली recipe है, ये कराची की recipe है, कराची का हलवा है ये फेमस, कराची हलवा नाम बोला जावा है इस recipe का। और सच में वास्तव में बहुत अच्छी और tasty है, कभी ट्राई करियो, टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता, जल्दी सी ये हो जावे। देखो कितना सारा कूड़ा निकला, कूड़ा ही लगा लो इसने, कचरा ही है ये, क्योंकि हमारे यूज़ का नहीं है ये कुछ भी। तो इसने हम डाल देंगे अब एक साइड में। ये इतना सारा जूस निकल गया है। और एक डाल लूँगी मैं इसके अंदर अनार। अनार ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल दो, अदरवाइज़ कोई ज़रूरी नहीं है। अनार ने भी मैं बढ़िया डाल मिक्सी जार में तब पीस लेऊँगी और ये इसने भी छलनी में तो बढ़िया सी तो छान लेवेंगे। और वैसे तो इसका थोड़ा सा ही रस निकला था, पर मैंने ये क्योंकि इसके अंदर वैसे रह गया था ना, तो थोड़ा सा पानी डाल कर ना मैंने अच्छे तो बढ़िया डाली जार साफ़ करके ना इसका अच्छा सा जूस निकाल दिया था। तो पानी और ये जूस, क्योंकि अनार एक ही था तो उसका एक कप मिश्रण तैयार हो गया था। जो इसका जूस बना था ना अनार वाला, वो सिर्फ एक ही कप बना था। ये देखो अच्छे तो साफ़ कर लेवेंगे हम इसने। इस ते अनार की वजह से ना इस recipe का कलर बहुत डिफरेंट कलर बनेगा और इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये कुछ मैंने नया ट्राई करके देखा है, वास्तव में इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आया है। तो आप भी ट्राई करियो, अगर है तो कर लियो, नहीं कोई इसके अंदर काले अंगूर भी डल जावे हैं अनार की जगह, और ये अनार भी डल जावे, जो भी कुछ आपके पास अवेलेबल हो वही डाल कर ना आप बना सको हो ये मिठाई। ये देखो एक कटोरी बनकर तैयार हो गया, यो हमारा हो गया है सारा जूस तैयार। अब करेंगे आगे का प्रोसेस। इसमें चाहिए हमने चीनी, कॉर्नफ्लोर, और मैं ये कप लेकर आई हूँ। वैसे तो मेजरमेंट के वैसे कप नहीं थे, तो मैंने सोचा कि इसी तरह बता दूँगी कि कितना क्या कुछ है। तो तीन कप तो ये मेरा अंगूर वाला जूस था, क्योंकि थोड़ा सा इसके अंदर पानी भी है, और एक कप ये बन गया था, मतलब टोटल मेरे चार कप जूस निकला था यो अनार का भी और अंगूर का भी। तो उसी के हिसाब से हम आगे इसमें यूज़ करेंगे, जो भी मटेरियल करेंगे। चार कप में एक कप कॉर्नफ्लोर का डलेगा और ये भी इसने अच्छे तरह मिक्स कर देवेंगे। और ये इतनी बढ़िया तरह मिक्स करना है, इसके अंदर एक भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। अगर एक भी गुठली रहेगी तो इसका डिश का सारा टेक्सचर ख़राब हो जाएगा और इसका टेस्ट भी बढ़िया नहीं बन पाएगा। तो इसने बढ़िया डाला अच्छे तरह मिक्स कर लियो। यो देखो जी ये हो गया है तैयार। मैंने चढ़ा दी है गैस पे कढ़ाई। इसके अंदर डाल लेंगे अब दो कप चीनी, एक कप कॉर्नफ्लोर, दो कप चीनी, क्योंकि जितना भी रस होगा ना उसका आधा डलेगा इसमें चीनी, और आधा कप पानी डाला है, क्योंकि ज़्यादा डालेंगे तो फिर वो मतलब उसका वो टेक्सचर नहीं बना पाएगा, वह शेप नहीं बढ़िया सी आन पावेगी जो हम बर्फ़ी बनावेंगे इसकी। तो सिर्फ मैंने आधा एक कप डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। और सिर्फ दो ही मिनट का प्रोसेस है ये, दो तीन एक मिनट में या जो चीनी थी ना सारी की सारी बढ़िया तरह घुल गई थी इसके अंदर। ये देखो बस बार बार सी चलाना है और थोड़ा सा मतलब मोटी तली का बर्तन रखना है इसमें, जिस तक या नीचे लगे नहीं। ये देखो हमारी चाशनी बन के होगी है तैयार। और ये सिर्फ दो ही तीन मिनट थी, ज़्यादा देर तक रजानी नहीं, इतना ज़्यादा पंगा नहीं है इसमें। देखो मैं आपने एक प्लेट पर रख कर इसने दिखाऊंगी कि किसी बनी है या, क्योंकि इसमें ना एक तार सा बनने लग जावे, जो चाशनी में तार सा नहीं बना करे हैं, तो इसमें भी वही चिपचिपी सी होगी थी। अभी सही बढ़िया डाल देखो अपनी जगह पर तो हिल नहीं रही है। जब इसने हम बढ़िया डाली लावे ना, यही पहचान है इसकी कि यह बन गई है। ये देखो एक तार सा बनेगा इसका सिर्फ। ये देखो जी बन गया तार, यानी कि हमारी चाशनी है तैयार। ये भी इसने हम रख देंगे ठंडी होने तक कुछ टाइम तक। ये देखो ये ठंडी होने के बाद का है, मैंने सात आठ मिनट के बाद उठाई, यानी कि कम से कम दस मिनट तो छोड़ दो। उसके बाद देखो यो जो वह चाशनी बनाई थी ना उसका ऐसा कलर हो गया। और गैस बंद ही रखी हो इस टाइम पर, यो जो जूस का और कॉर्नफ्लोर का मिश्रण इसके अंदर इसी टाइम पर मिलावेंगे, क्योंकि अगर जो गर्म में मिलावेंगे ना तो फिर इसमें गुठली बननी स्टार्ट हो जाएंगी। तो यो ठंडा करके मिलाऊंगे फिर कोई दिक्कत नहीं है। इसने अच्छे से मिक्स करके ना फिर गैस ने चला लियो, इस तरह आसानी रह जावे है। डल तो गरम गरम में भी जाओगा पर उस तरह मतलब वो बढ़िया बात नहीं होती और मेहनत बहुत ज़्यादा है। ठंडे में मिलाने का बहुत बढ़िया फ़ायदा है। और इस स्टेज पर आकर ये कॉर्नफ्लोर डालने के बाद हाथ नहीं रोकना है, कंटिन्यू चलाते रहना है। यो अपने आप आसानी से पाँच दो तीन एक मिनट में करड़ा करड़ा सा होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखो ये थिक सा हो गया है। ये ये कॉर्नफ्लोर की वजह से इतना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। कॉर्नफ्लोर इसका मेन पार्ट है इस डिश का। और ये देखो जी जैसे कि हलवा है और घी के बिना तो हलवा अधूरा है, तो मैंने एक बड़ा चम्मच डाला है इसके अंदर घी। घी ज़रूर से ज़रूर डालना है इसके अंदर, क्योंकि एक बहुत बढ़िया कलर आवेगा। ये देखो वो अनार की वजह से इस टाइप का कलर बन रहा है इसका, नहीं तो बहुत फीका फीका सा कलर बन जावे है इसका recipe का। ये देखो इसने बढ़िया तरह मतलब छोड़नी नहीं है इस टाइम पे बिल्कुल भी, ये बनकर तैयार हो गई। और ये मैंने इसके अंदर इसका अच्छा सा कलर बनाने के लिए मैंने इसके अंदर ग्रीन कलर फूड कलर डाला है। मार्केट में आसानी से मिल जावे और कोई ज़्यादा महंगा नहीं आता, मेरे ख्याल से दस या बारह रुपये की डिब्बी आवे है। मैं जो ये छोटे वाली डब्बी में लेके आ रही हूँ ये आठ नौ रुपये की, दस ही रुपये की डिब्बी है, ज़्यादा महंगी नहीं। और सिर्फ एक चुटकी डालना पड़ा है। और सब तो मेन फ़ायदा इस कलर के डालने का यो है कि आरव भी खा लेगा इसमें, क्योंकि बच्चा ने कलरफुल मिठाई अच्छी लगे है थोड़ी, तो कलर की तरफ बच्चा ज़्यादा अट्रैक्ट होए। देखो कितना बढ़िया शाइनिंग कितनी अच्छी आ रही है इसमें, कितनी ज़्यादा चमक रहा है यो, कितनी बढ़िया डाल। और ये देखो जी यो बन के हो लिया है तैयार। ये कलर डाला है मैंने इसके अंदर, सिर्फ दस रुपये की डिब्बी है ये, कोई ज़्यादा महंगी नहीं है। और बाज़ार में जाकर फूड कलर बोल दियो तो अपने आप सभी तरह के कलर दिखा देंगे वो मार्केट वाले। ये जी मैंने कर दी है गैस बंद। और देखो इसकी पहचान क्या है, देखो ये टूट टूट कर नहीं, इसकी सब तो मेन पहचान यही है, ये टूटे नहीं गा, सिर्फ एक बढ़िया सी लेयर जब हम ऊपर तक नीचे छोड़ेंगे ना इसने तो एक अच्छी सी लेयर बनेगी इसकी, तो यही इसकी पहचान है। और देखो शाइनिंग कलर कितना बढ़िया है। और ये गरम गरम ही इस बर्तन में ट्रांसफ़र करना है। मैंने दो तो ये गिलास लिए हैं और एक स्टील का लिया है। स्टील वाला लोगे तो उस पर घी लगाना पड़ेगा और कांच का लोगे तो उस पर कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने ये कांच वाले ले लिए थे, इस पर मैंने कुछ नहीं लगाया था। और ये सारा का सारा ये जो हमारा हलवा तैयार हो रहा है सारा का सारा हम इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देवेंगे इसने। सारे मैंने ये डाल दिए हैं, दो गिलास भर गए हैं और एक ये, और इतने ज़्यादा अंगूर नहीं थे, सिर्फ आधी किलो अंगूर थे ये, ज़्यादा नहीं थे। ये देखो, और ये दो तीन, तीन चार घंटे तक ये या तो फ्रिज में रख दो, ज़रूरी नहीं है कि भाई ये, पर ज़रूरी भी नहीं है कि ये फ्रिज में रखने हैं, फ्रिज में भी रख सको आप, इसने बाहर भी रख सको। ये देखो बढ़िया तरह अच्छे तरह हिला कर ना इसने ये अपनी साइड छोड़ देवेगा और ये निकल गया है इसमें तो बर्तन में तो। देखो साइड में तो थोड़ा सा थपथपी सी देनी है इससे। देखो टेक्सचर देखो इसका कितना बढ़िया है, कोई अपनी जगह तो हिल नहीं रहा है, बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट है। और खाने में भी जितना दिखण में लाजवाब है ना, इतना ही इसका टेस्ट भी बहुत लाजवाब है। सबने बहुत ज़्यादा पसंद आया है यो। ये देखो जी कुछ इस तरह के निकले हैं ये। और ईब मैं काट दूँगी इनके अच्छे अच्छे से शेप में इसके पीस। शेप आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी दे इसको। मैंने गिलास में डाले थे तो गोल शेप बन गई है, अगर कटोरी में डालते तो और शेप बनती, अगर किसी और बर्तन में डालते तो उसी की तरह शेप आ जाती इसकी। ये देखो सॉफ्ट कितनी है, देखो चक्कू कितनी अच्छी तरह इसके अंदर जाने लग रहा है। मतलब बहुत tasty और बहुत अच्छी recipe है, ज़रूर तो ज़रूर ट्राई करियो, बहुत अच्छी बने हैं। ये देखो, और प्लेटिंग अब करेंगे हम इसकी प्लेटिंग। अपनी जगह तो हिल नहीं रहे हैं कि थोड़े बहुत भी। ये देखो मैंने इसकी दो तरह की प्लेटिंग करी थी और बहुत अच्छे लग रहे थे, जितने लुक में अच्छे हैं उतने ही अच्छे टेस्ट में। तो ज़रूर तो ज़रूर बनाइयो और खाइयो इस recipe ने। और बच्चे तो बहुत ज़्यादा खुश हुए हैं और हेल्दी भी बहुत ज़्यादा है। ये देखो ये मैंने इसके अंदर डाले हैं थोड़े से खरबूजे के बीज, इससे कलर भी बहुत बढ़िया आवेगा और टेस्ट भी इसका बहुत ज़्यादा अच्छा आवेगा। ये देखो और
किसा बन रहा है मम्मी?
बढ़िया बेबे, बढ़िया लग गया हमने तो।
सही है, यानी कि मेहनत वसूल है, हैं?
हाँ, एंडी लग गया खाए।
किसी लगी खान में?
बढ़िया लगी खाने में तो। क्या की बनाई है ये?
ये अंगूर के अनार की बन रही है, बढ़िया लगी।
अच्छा बढ़िया लगी, कत्ती अंडी लगी हमें तो।
जितनी हमने खाई खाई उस टाइम पे जितनी लगी थी, बाकी इसके कुछ पीस बच गए थे, वे मैंने उठा कर डब्बे में पैक कर कर रख दिए थे, क्योंकि यह मिठाई कई दिन तक चल जाए। कम से कम आप इसने एक महीना तक भी चला सको, इसने फ्रिज के अंदर रखियो तो कोई भी दिक्कत नहीं है, चाहे इसने आप एक महीना चला लियो तो यह ख़राब नहीं होगी, इसकी यह फॉर्म रहेगी। और बनाओ खाओ और अपने घर क्या तभी खुवाओ और अपने बच्चे तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करें और उन्हें भी वह सच में बहुत पसंद आई है। और ये वो बनने के बाद का सीन है, मैं उस काम तक निपट के मैं जल्दी जल्दी से अपनी रोटी बनाने लग रही थी कि मैं चलो जल्दी जल्दी से मैं खाना बना लूँ। सब्ज़ी बनाई थी मैंने आज आलू बैंगन की और मैंने सब्ज़ी छोक दी है मैंने और छोक छोक रख रखा है और इसी दौरान साथ के साथ में मैंने आटा भी बना दिया है। बीच बीच में मैं इसने मिक्स भी कर दी रहूँगी क्योंकि गैस मैंने थोड़ी सी सिम कर रखी है, मंदी है गैस इस टाइम पे। तो मैं बर्तन चोखे बर्तन हो रहे हैं क्योंकि वो बनाया था तो उसकी प्लेटिंग वगैरह करी तो बर्तन चोखे हो रहे थे। तो मैं साथ के साथ ही भी इन बर्तना ने भी निपटा दूँगी क्योंकि जल्दी से काम बन जाएगा मेरा, फिर ज़्यादा देर का काम नहीं रहेगा। आटा भी बन गया है, सब्जी छोक दूँगी, फिर बस उसके बाद रोटी रोटी बनानी रह जाऊँगी जिस तक कि मैंने ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये शाम के सात बजे तक पीछे पीछे की वीडियो है और ये देखो आरव के पापा आए हैं। आरव के पापा पानी लेकर आने की कह रहे हैं, तो ये कह रहे थे कि भाई जल्दी सी जग खाली कर दे, फिर देर होने लग रही है, चोखा टाइम हो लिया आज। ये वहाँ पे मिस्त्रिया के पास जा रहे थे तो उनके साथ टाइम लग जाए क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है वे अपनी बाइक वगैरह नहीं लेकर आते ना, तो इस टाइम पे ये इन्हें छोड़ के आने पड़ जाया करे जहाँ तक वे जाया करे हैं। तो ये पानी लेकर मेरे ख्याल तो छोड़ आए हैं इस टाइम पे ये उनने, और ये मैंने म्यूर जग उनते खाली करके दे दिया है और म्यूर जग का जो पानी था वो मैंने टोकनी में रिता दिया है। और ये देखो जी बर्तन मेरे हो गए हैं साफ़ और कुकर में भी दो तीन सीटी दिवानी है बस, जल्दी सी फिर सब्जी का काम भी कंप्लीट हो जाएगा। और बर्तन तो दो ही चार रह रहे हैं, बर्तनों का काम मेरा साथ के साथ में हो लिया। और ये देखो ये आजकल ना दूध की थोड़ी सी शॉर्टेज हो रही है, तो हम जहाँ तक दूध लेकर आया करें उनकी भैंस कम दूध देने लगी, तो मैं दूध ही थोड़ा कम कर रखा है उन्हें। और फिर कुछ मिस्त्री भी लग रहे हैं तो दूध की थैली लेकर आने लग गए, तो आरव ये दूध की थैली दे के गया है मेरे तब कि मम्मा इसने गर्म कर दियो, तो मैं इस दूध ने भी गर्म करके फ्रिज में रख दूँगी क्योंकि इसकी चाय बनेगी फिर बाद में। बच्चा तो हम थैली का दूध नहीं दिया करते, जितना हो सके अगर यूज़ करना पड़ जाए तो हम खुद ही करा करें उसने यूज़, क्योंकि बच्चे थोड़ा बहुत तो खावा पीवे हैं, उसमें बस ये सोचे कि थोड़ा सा हेल्दी सा मिल जाए उनते तो ठीक रह जाए। और ये मैंने पानी ले आए हैं वे, पानी मैंने मटका रिता दिया है आज, मटका अच्छे से साफ़ सुफ कर दिया है और जग का पानी मटके में डाल दिया है। और मैं इसने जग ने भी साफ़ कर कर रख दूँगी क्योंकि फिर इससे ना दो तीन दिन होए पीछे ना थोड़ी सी धूल मिट्टी सी लग जावे है इसका, तो फिर थोड़ा अजीब सा लगा है, तो मैं जल्दी जल्दी से भी। और फिर रसोई में गिल्ला भी हो रहा है इस टाइम पे क्योंकि ये बड़े बड़े से बर्तन सिंक में साफ़ करें ना तो उस टाइम पे पानी ज़्यादा डल जावा है बाहर, तो फिर मैंने सोचा कि चलो साथ के साथ में तो ये वाला भी निपटा दूँ मैं, क्योंकि फिर वाइपर का काम हो जाएगा। मैं मेरा जल्दी जल्दी से मैं यहाँ तक वाइपर लगा दूँगी। और मैंने गैस कर दी है बंद, मेरा काम हो गया है कंप्लीट।